हाय फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं Mahatma Gandhi Antarrashtriya Vishvidhyalya Wardha, यानी कि इसको हम Mahatma Gandhi international Hindi university Wardha भी कह सकते हैं। Mahatma Gandhi Antarrashtriya Vishwavidyalaya यानी कि MGA Hindi विश्वविद्यालय की जो स्थापना हुई थी वो मौलाना आज़ाद यूनिवर्सिटी के साथ हुई थी। एक उर्दू यूनिवर्सिटी दी गई थी मुल्क को और एक हिंदी यूनिवर्सिटी। यहाँ जो है वो एडमिशन नोटिस आया है सेशन 2022-23, 2022-2023 का। एड्रेस है इस यूनिवर्सिटी का पोस्ट हिंदी विश्वविद्यालय, गांधी हिल्स, वर्धा 442001, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के अंदर है। और वेबसाइट जो है इस यूनिवर्सिटी की वो है W W W dot Hindi Vishwa dot O R G. अब ये इसको हम देख लेते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या हमें बताया गया है। हिंदी माध्यम से संचालित निम्नलिखित नियमित पाठ्यक्रमों के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। Online applications are invited for admission to following regular programs conducted in Hindi medium. दो बातें यहाँ हो गई कि एक तो रेगुलर है और दूसरा हिंदी मीडियम में है। यहाँ जितनी भी जो है वो PhD होंगी एक स्पेसिफिक लैंग्वेज को छोड़ के, फॉर एग्जांपल अगर इंग्लिश में है तो वो इंग्लिश में रहेगी, स्पेनिश है तो स्पेनिश में रहेगी, फ्रेंच है तो फ्रेंच में रहेगी, चाइनीज़ है तो चाइनीज़ में रहेगी और उर्दू है तो उर्दू में रहेगी। उसके अलावा जितनी भी PhD हैं वो सारी हिंदी में होंगी। तो अब हम यहाँ देख लेते हैं कि किस सब्जेक्ट में कितनी सीटें हैं। PhD कार्यक्रम, PhD प्रोग्राम, भाषा विज्ञान, हिंदी भाषा, सीटें 5, इंफॉर्मेटिक्स एंड लैंग्वेज इंजीनियरिंग सीटें 2। इनकी Qualification क्या मांगी गई वो हम बाद में देखेंगे। स्पेनिश भाषा विज्ञान, भाषा अनुवाद सीटें 3, चीनी भाषा, भाषा विज्ञान अनुवाद सीटें 3, फ्रांसीसी भाषा, भाषा विज्ञान अनुवाद सीटें 4, उर्दू भाषा सीटें 3, सिनेमा अध्ययन सीटें 2, गांधी एवं शांति अध्ययन सीटें 5, दलित एवं जनजाति अध्ययन सीटें 2, दर्शन शास्त्र सीटें 2, अनुवाद अध्ययन सीटें 12, प्रवासन एवं डायोस्पोरा अध्ययन सीटें 4, तुलनात्मक साहित्य सीटें 4, जनसंचार सीटें 3, मानव विज्ञान सीटें 6, समाज कार्य सीटें 1, राजनीति विज्ञान सीटें 4, शिक्षा शास्त्र सीटें 27, प्रबंधन सीटें 4। देखिए ये हिंदी में इन्होंने लिख दिया है, इसके साथ साथ इसको इंग्लिश में भी इन्होंने लिखा है। अब देखिए नोट, PhD में प्रवेश विश्वविद्यालय, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के नियमों तथा विश्वविद्यालय PhD आदेशों के अनुसार होगा। अब देखिए हम इसका नोट यहाँ पहले पढ़ लेते हैं। Note, PhD admission will be as per university grant commission regulation and university PhD ordinance. देखिए जो यूजीसी का रूल्स एंड रेगुलेशन है नॉर्म्स है उसके तहत एडमिशन होगा, या जो Mahatma Gandhi अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय है उसके नॉर्म्स के अकॉर्डिंग। अब देखिए linguistic Hindi language seats 5, informatics and language engineering seats 2, Spanish language linguistics translation seats 3, Chinese French seats 3, language linguistics translations, French language linguistics translation सीटें 4, Urdu language seats 3, Chinese studies seats 2, Gandhi and peace studies seats 5, Dalit and tribal studies seats 2, philosophy seats 2, translation studies seats 12, migration and diaspora studies seats 4, comparative literature seats 4, mass communication seats 3, anthropology seats 6, social work seat only 1, political science seat 4, education seats 27। यानी कि एम ए एजुकेशन और एम एड के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी सबसे ज़्यादा है। मैनेजमेंट सीट 4। अब देखिए आगे क्या कह रहे हैं, इसमें E W S, S, E W S general और ओ बी सी के लिए 500 रुपीज़ है, एस सी एस टी के लिए 300 रुपीज़ फीस है। फॉर्म 23 मई से और 22 जून, यानी कि 23 मई से 22 जून, 23 मई टू 22 जून तक ये भरा जाएगा। नेक्स्ट वीडियो में फॉर्म कैसे भरा जाएगा हम इस पर डिस्कस करेंगे। रिटर्न एग्जाम जो है वो fifth, six and seventh August 2023 होगा। उसके लिए ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए, फॉर्म के लिए आप जो है वो हिंदी विश्वा डॉट ओ आर जी पर जाएं। अब ये देखिए यहाँ इन्होंने PhD प्रवेश परीक्षा 2022-23 PhD कार्यक्रमों में प्रवेश के लिए अर्हता व सीटें, eligibility एंड सीट। अब ये देखिए अगर आपको कोई भी ज़रूरत है, कोई भी बात अगर पूछनी है तो आप जो है वो admission G A H V at the rate Hindi Vishwa dot O R G पर मेल करेंगे और आपको जो इन्फॉर्मेशन वहाँ से दे दी जाएगी। अभी देखिए PhD कार्यक्रमों का विवरण 2022-23, Mahatma Gandhi Antarrashtriya Vishvavidyalaya Hindi Wardha Maharashtra. Eligibility अर्हता किसी भी मान्य प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से न्यूनतम 55, जो जर्नल हैं, EWS हैं, उनके लिए 55%, जो SC ST हैं उनके लिए 50% में मास्टर्स होना चाहिए। अभी देखिए प्रोग्राम नेम, कार्य, कार्यक्रम का नाम, भाषा विज्ञान हिंदी भाषा। तो अब इसमें देखिए क्या है, भाषा प्रौद्योगिकी हिंदी, भाषा प्रौद्योगिकी, भाषा विज्ञान, कंप्यूटेशनल भाषा विज्ञान अथवा सुसंगत विषय में एमए, किसी में भी जो है इसमें एमए होना चाहिए। लैंग्वेज साइंस में एमए हो, कंप्यूटेशनल लैंग्वेज में हो या हिंदी के अंदर हो। इसमें General, OBC, SC, ST, EWS सब में एक एक सीट है। इंफॉर्मेटिक्स एंड लैंग्वेज इंजीनियरिंग, तो इसमें जो है वो किस चीज़ किस चीज़ में इन्होंने एमए मांगा है? लैंग्वेज साइंस, भाषा विज्ञान, लैंग्वेज इंफॉर्मेटिक्स, भाषा प्रौद्योगिकी, computational language science, translation informatics, information information computational science, भाषा अभियांत्रिकी, कृत्रिम बुद्धि, data science, electronics, instrumentation, electricals, इनमें जो है वो अगर आपके पास मास्टर्स है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ओबीसी और जनरल में एक एक सीटें हैं, कुल दो सीटें हैं। स्पेनिश में, स्पेनिश में एमए हो या किसी भी सब्जेक्ट में एमए और स्पेनिश में आपके पास में डिप्लोमा हो तो आप जो है वो PhD स्पेनिश कर सकते हैं। SC, SC ST में कोई सीट नहीं है, ओबीसी जनरल और SC में यहाँ पर एक सीट है, सॉरी ओबीसी जनरल और SC में एक सीट है, SC EWS में कुछ नहीं है। चाइनीज़ में भी यही कंडीशन है, फ्रेंच में भी यही कंडीशन है, उर्दू में भी यही कंडीशन है। यानी कि जो लैंग्वेजेस हैं हिंदी के अलावा आप किसी भी सब्जेक्ट में या उस कंसर्न सब्जेक्ट में एमए हो और डिप्लोमा हो तो आप जो है वो उसके अंदर फॉर्म भर सकते हैं। देखिए उर्दू में जो सीटें हैं जनरल की कोई नहीं है तो उर्दू में कोई भी जनरल वाला फॉर्म नहीं भर सकता, एक ओबीसी की, एक SC की है और एक EWS की है। उसके बाद में सिनेमा अध्ययन, सिनेमा स्टडीज़ में या तो सिनेमा स्टडीज़ में हो या उसके साथ में जो है कोई भी Allied Subjects में। गांधी और शांति अध्ययन, अब ये देखिए जो है वो गांधी पीस एंड कन्फ्लिक्ट जो है ये आपके पास में सोशल साइंस के किसी भी सब्जेक्ट में मास्टर्स हो। इसके बाद दलित एवं जनजातीय अध्ययन, S C S T studies में जो है वो S C S T studies में आपके पास में मास्टर्स हो या हिस्ट्री इतिहास, सोशोलॉजी समाजशास्त्र, राजनीति पॉलिटिकल साइंस, मानव विज्ञान साइकोलॉजी, अर्थशास्त्र इकोनॉमिक्स या किसी Allied Subjects में मास्टर्स हो तो आप भर सकते हैं। दर्शन शास्त्र फिलॉसफी में एमए मांगा गया है। अनुवाद अध्ययन यानी कि ट्रांसलेशन स्टडीज़ में, अब ये देखिए कि अनुवाद अध्ययन किसी भी भारतीय अथवा विदेशी भाषा में आपके पास में किसी भी लैंग्वेज में इंग्लिश, हिंदी, उर्दू, संस्कृत, पाली, मलयालम, तमिल, तेलुगु किसी में भी आपके पास में एमए हो तो आप इसको में अप्लाई कर सकते हैं। तो ये देखिए उर्दू वालों के लिए भी यहाँ जो है वो जनरल में पाँच सीटें हैं। अब तक दो ऐसी वैकेंसीज हैं जहाँ उर्दू वालों के लिए काफ़ी अच्छा मौका है। यहाँ टोटल ट्वेल्व है।
प्रवासन एवं डायस्पोरा अध्ययन, यहाँ पर जो है वो हिस्ट्री, सोशोलॉजी या साइकोलॉजी में आपके पास मास्टर्स होना चाहिए। इसके बाद में तुलनात्मक साहित्य, कंपैरेटिव स्टडीज़ में आपके पास में मास्टर्स होना चाहिए। जनसंचार, यहाँ जनसंचार में या उसके साथ में किसी में मास्टर्स होना चाहिए। मानव विज्ञान, यहाँ पर आपके पास में जो है मानव विज्ञान, मानव शास्त्र, समाजशास्त्र या फॉरेंसिक साइंस में आपके पास एमए होना चाहिए। समाज कार्य यानी कि सोशल वर्क, आपके पास में जो है वो मनोचिकित्सकीय समाज कार्य, गांधी समाज कार्य, सामुदायिक विकास, ग्रामीण विकास या एमएसडब्ल्यू या आपके पास एमए सोशोलॉजी होना चाहिए। राजनीति विज्ञान, देखिए राजनीति विज्ञान यानी कि पॉलिटिकल साइंस या इसके Allied Subjects में एमए होना चाहिए। उसके बाद में नेक्स्ट है शिक्षा शास्त्र, एजुकेशन में एमए या एमएड होना चाहिए। उसके बाद में प्रबंधन, एमबीए, एमएमएस, सीए, आईसीडब्ल्यूए या सीएस आपके पास होना चाहिए। देखिए एजुकेशन में जो है वो जनरल में सात सीटें हैं, उसके बाद जो है जनरल में ग्यारह सीटें हैं, ओबीसी में सात सीटें हैं, SC में चार हैं, ST में दो हैं, ईडब्ल्यूएस में तीन है, टोटल सत्ताईस है। अभी देखिए कोर्स की कितनी कम फीस है यहाँ पर। फर्स्ट ईयर में पहले साल में फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ है और ये सेकंड ईयर में जब तक आपको डिग्री अलॉट होगी तब तक three thousand four hundred twenty five rupees है। इसके अलावा आप देखिए प्रवेश के नियम क्या होंगे कि आपको जितने सब्जेक्ट में फॉर्म भरना है उतने आपको, जितने सब्जेक्ट में आप चाहते हैं उतने में फॉर्म भरेंगे। उसके अलावा आपको जो है वो हर सब्जेक्ट का अलग एग्जाम देना होगा। PhD कार्यक्रम विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के विनिमय तथा विश्वविद्यालय की विद्या परिषद द्वारा स्वीकृत अद्यतन PhD अध्यादेश के अनुसार संचालित है। यानी कि ये जितने भी कोर्स हैं वो यूजीसी और जो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के Allied डिपार्टमेंट्स हैं उनके अंडर में संचालित होते हैं, उनके अंडर में इनको माना जाता है। उसके अलावा आपके पास में PhD कार्यक्रम में प्रवेश हेतु इच्छुक ऐसे अभ्यर्थी जिनकी उम्र पैंतीस वर्ष से अधिक है, ये ध्यान रखें पैंतीस साल से ऊपर वाले किसी भी, अगर उनके पास में जेआरएफ, एमएनएफ या ओबीसीएफ या पीएमएनएफ नहीं है या आरजीएनएफ नहीं है तो फॉर्म ना भरें। पैंतीस साल से ऊपर वाले को fellowship नहीं दी जाएगी। पॉइंट फाइव में क्लियर इन्होंने मेंशन कर दिया है। देखिए जिस सब्जेक्ट में आप फॉर्म भरेंगे उसी में आपको एडमिशन दिया जाएगा, दूसरे में नहीं दिया जाएगा। और आप अगर फॉर्म भर रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी eligibility को ओके कर दिया गया है, आपकी eligibility at the time of admission check की जाएगी। अभी देखिए PhD कार्यक्रम प्रवेश लिखित परीक्षा और साक्षात्कार के आधार पर होगा, जिसमें अस्सी प्रतिशत यानी कि रिटर्न एग्जाम का अस्सी परसेंट है और रिटर्न जो वो Interview जो होगा वो ट्वेंटी परसेंट पर है और अंतिम परिणाम उसमें जो है दोनों को मिलाकर उसकी मेरिट बनेगी।
अब इसमें के अंदर जो है वो दो टाइप के क्वेश्चन पेपर, दो दो पार्ट में क्वेश्चन पेपर बटा हुआ होगा। फिफ्टी परसेंट जो है वो सब्जेक्ट से होंगे, फिफ्टी परसेंट जो है वो रिसर्च पेडागोजी होगी, यानी कि पचास प्रतिशत संबंधित विषय होंगे तथा पचास प्रतिशत शोध अभिरुचि, तार्किक योग्यता एवं हिंदी भाषा, इसमें हिंदी लैंग्वेज और आएगी कंपलसरी। तो और एक चीज़ इन्होंने कर दी है कि दोनों प्रश्न पत्र को जोड़कर न्यूनतम आपके जो है वो पचास नंबर आने चाहिए और एक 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 पेपर में आपके जो है forty five, forty five percent आने चाहिए, तभी आपको क्वालिफाई माना जाएगा। इसके अलावा आपको जो है जब PhD के लिए Interview कॉल किया जाएगा तो आप जो है वो अपने जो आपको जिस सब्जेक्ट में जिस टॉपिक पर रिसर्च करनी है उसकी जो है वो आपको शोध पीपीटी स्लाइड बनाकर लेकर आनी होगी। अगर सीट बढ़ती हैं तो बढ़ाई जा सकती हैं और घटती हैं तो घटाई जा सकती हैं। एक चीज़ और इन्होंने कही है कि प्रवेश प्राप्त प्रत्येक शोधार्थी को मूल प्रव्रजन माइग्रेशन छः महीने के अंदर विद इन सिक्स मंथ आपको जो है वो माइग्रेशन सबमिट करना कंपलसरी होगा। प्रवेश हेतु ऑनलाइन आवेदन करते समय आवश्यक दस्तावेज सॉफ्ट कॉपी के रूप में उपलब्ध कराए जाएं और दिए गए निर्देशों का पालन करें। यानी कि आपको जो है वो अपने सारे डॉक्यूमेंट सॉफ्ट में अपलोड करने होंगे, इसीलिए फॉर्म भरने से पहले सारे फॉर्म की स्कैन कॉपी आप अपने पास में सारे डॉक्यूमेंट्स की स्कैन कॉपी रखें। इसके बाद में है कि अगर एक बार आपने जो है वो फॉर्म भर दिया तो आपकी फीस वापस नहीं होगी। SC ST और जो फिजिकल हैंडीकैप्ड हैं उनको जो है वो नियमानुसार फीस में छूट दी जाएगी, जो भी रिलैक्सेशन है। एक बहुत अहम पॉइंट है जो नॉन हिंदी स्टेट है उनके बारे में क्या कह रहे हैं ये, राजभाषा हिंदी की दृष्टि से गैर क्षेत्र क्षेत्रों के ओडिशा, यानी कि जिनकी फर्स्ट लैंग्वेज हिंदी नहीं है, टेन स्टेट्स को छोड़कर, कौन कौन से, ओडिशा, बंगाल, असम, अरुणाचल प्रदेश यानी कि पूरा नॉर्थ ईस्ट, नागालैंड, मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा, मिजोरम, तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और केरल में स्थित विश्वविद्यालयों के ऐसे उपाधिकारी जो इन क्षेत्रों के निवासी हैं और उनकी मातृभाषा हिंदी नहीं है, उन अभ्यर्थियों को पाँच प्रतिशत का भारांक दिया जाएगा। पॉइंट नंबर सेवनटीन में कहा जा रहा है कि जो नॉन हिंदी स्टेट के स्टूडेंट हैं और उन्होंने इन नॉन हिंदी स्टेट में स्टैब्लिश्ड यूनिवर्सिटी, चाहे वो स्टेट हो, डीम्ड हो या प्राइवेट हो या सेंट्रल हो, वहां से अगर पढ़ाई की है तो उनको फाइव परसेंट हिंदी में रिलैक्सेशन दिया जाएगा।
अभ्यर्थियों द्वारा आवेदन पत्र में दी गई, अगर आपने कोई भी जो है वो इन्फॉर्मेशन गलत दी तो आपका कैंडिडेचर रिजेक्ट कर दिया जाएगा। कोई भी शोध वृत्ति, शोध वृत्ति वित्तीय अनुदान प्रदान करने वाले अभिकरण की शर्तों और प्रक्रिया के अधीन होगी। देखिए कोई भी जो है वो fellowship आपको जो है वो रूल्स एंड रेगुलेशन के तहत दी जाएगी। अगर आप जो है वो बीच में या अधूरा छोड़कर जा रहे हैं तो आपको fellowship लौटानी होगी। ये बहुत अहम पॉइंट है, पॉइंट नंबर 19। अब इसमें देखिए 20 देखिए, जो आगे से तो नहीं मिलेगा एमएनएफ, इसीलिए मैंने इस पर क्रॉस लगा दिया, लेकिन जिनको कंटिन्यूएशन में चल रहा है, जो एमफिल करके आ रहे हैं, उनका मानफ अभी भी जारी है। देखिए R G N F, M N F, J R F, S R F या इनसे जो भी जो है वो fellowship वाले हैं, बैंक में कोई प्रॉब्लम की वजह से लेट हो सकती है, उसके लिए यूनिवर्सिटी जिम्मेदार नहीं होगी। आरक्षण रिजर्वेशन जो है वो इसमें क्या क्या है कि जनरल का जो है वो फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट है, उसके बाद में जो है वो SC का फिफ्टीन, ST का सेवन पॉइंट फाइव, पंद्रह अनुसूचित जाति का, साढ़े सात अनुसूचित जनजाति का, ओबीसी का सत्ताईस परसेंट यानी कि ओबीसी ट्वेंटी सेवन परसेंट अन्य पिछड़ा वर्ग, और जो आर्थिक कमजोर वर्ग का जो है वो जनरल है, सामान्य वर्ग है, उसको दस परसेंट, दस परसेंट है, जबकि दिव्यांग श्रेणी के अभ्यर्थी को पाँच प्रतिशत। उसके बाद देखिए एक और अहम पॉइंट इसमें 22, ये जब होगा जब हमारी PhD सबमिट होगी कि सारे लैंग्वेज को छोड़कर हर चीज़ में जो है वो हर चीज़ आपको हिंदी में देनी होगी। और 23 अगर आप PhD कैंसिल कराते हैं तो आपको जो है वो जो फीस आपने दी थी वो वापस की जाएगी रूल्स एंड रेगुलेशन के तहत। और देखिए किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम होने पर वर्धा या नागपुर जो है वो इसका न्यायिक क्षेत्र होगा। आप अगर कोई भी केस करते हैं तो वो सिर्फ वर्धा या नागपुर में ही कर सकते हैं। अब ये PhD ऑर्डिनेंस है, डॉक्टर ऑफ फिलोसफी जो गवर्नमेंट ने जारी किया था, ये वो है। इसके बारे में ये PhD प्रोग्राम में क्या है कि 80% जो है वो आपका रिटन एग्जाम होगा, 20% आपको जो है वो जो वाइवा से दिए जाएंगे। eligibility क्या है आपकी, देखिए ये सारी चीज़ें हमने पहले देख ली। eligibility वही है 55% के साथ मास्टर्स है General EWS के लिए और SC ST OBC के लिए 50% है। ये एडमिशन प्रोसेस क्या है, रिटन एग्जाम है और उसके बाद एंट्रेंस है। इन्होंने अभी तक जो है वो टेस्ट की डिटेल, इस टेस्ट सेंटर की डिटेल इस ब्राउचर के अंदर नहीं है और ना ही इन्होंने अभी तक किसी सब्जेक्ट का भी सिलेबस दिया है। तो ये फॉर्म भरते हुए ये चीज़ पता लगेगी। उसके अलावा रिटन टेस्ट क्या है, रिटन टेस्ट में जो है वो 100 मार्क्स का होगा, 50% जो है वो रिसर्च से होगा, 50% सब्जेक्ट से होगा। उसके बाद में जो है वो interview 25 मार्क्स का होगा।
और मेरिट जो बनेगी वो रिटर्न एंड Interview की बिहाफ पर बनेगी। तो इस तरीके से जो है वो हम नेक्स्ट स्लाइड में, हम नेक्स्ट वीडियो में ये देखेंगे कि हम इसका जो है वो फॉर्म कैसे भर सकते हैं। देखिए यहाँ इन्होंने ड्यूरेशन भी बताई है PhD के कि कितनी हो सकती है, मिनिमम थ्री इयर्स और मैक्सिमम सिक्स इयर्स है। वुमेन कैंडिडेट को जो है वो टू इयर्स का रिलैक्सेशन और दिया जा सकता है। उसके अलावा इन्होंने और डिटेल दे रखी है जो PhD में एडमिशन के बाद होती हैं कि सुपरवाइज़र कैसे बदल सकते हैं, सीट कैसे घटिया बढ़ सकती हैं। उसके अलावा जो है वो ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ क्रेडिट क्या है, सुपरवाइज़र चेंज क्या है, बोर्ड ऑफ स्टडीज़, कोई भी रिसर्च प्रपोज रिसर्च बिना बोर्ड ऑफ स्टडीज़ की परमिशन के नहीं होती है। फंक्शनिंग बोर्ड ऑफ स्टडीज़ इन्होंने दे दी है। फंक्शन ऑफ डीआरएमसी, PhD के अंदर जो है वो डीआरएमसी ये मीटिंग ज़रूरी होती है। ये इस तरह इन्होंने सारी चीज़ें हमें बता दी हैं। जो बाकी चीज़ें रह गई हम उसकी डिटेल फॉर्म में देखेंगे। तो ये था हमारा Mahatma Gandhi Antarrashtriya Vishvavidyalya Wardha का PhD का फॉर्म। इसमें हमने सीटों पर डिस्कस किया है और उसकी eligibility पर। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके फॉर्म कैसे भरा जाएगा उस पर डिस्कस करेंगे।